स्टूडेंट्स, आज बहुत खास क्लास होने वाली है स्पेशली टेंथ बोर्ड के बच्चों के लिए। कुछ बच्चों के कमेंट आ रहे हैं, सर ये आप कौन सी क्लास का पढ़ा रहे हो, कौन सी? देखो, एक ग्रामर होता है, बेसिकली ग्रामर हर एग्जाम के लिए ज़रूरी होता है, कोई विशेष स्पेसिफिक कक्षा नहीं है, हर एक के लिए ये ग्रामर बेसिकली चल रहा है, तो हर क्लास के स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट है। क्योंकि जैसे आज टॉपिक मान लो करेक्ट फॉर्म दी वर्ब चल रहा है, इसमें क्या डिफरेंस है, सबके लिए सेम है। पहले टेंस चल रहे थे, टेंस सभी के लिए सेम होते हैं। आज अपन बात करने वाले हैं टेंथ बोर्ड का जो इंग्लिश का पेपर होता है, उसका जो फर्स्ट क्वेश्चन होता है सेक्शन सी का, यानी पार्ट सी में जहाँ से ग्रामर स्टार्ट होती है, उसका first question correct form of the verb, उसको अपन आज सॉल्व करने वाले हैं। और सॉल्व करने के साथ साथ उसके जो रूल होते हैं, यानी उस सेंटेंस पर कौन सा रूल लागू हो रहा है, उसको भी अपन डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखना, जितने भी रूल्स आ रहे हैं आपके सामने सारे रूल्स अपनी कॉपी में राइट डाउन कर लेना। और मैं 100% इस चीज़ की गारंटी देता हूं कि बोर्ड एग्जाम में उससे बाहर नहीं जाएगा, because I have experience of five years teaching tenth board. अब बात करते हैं, देखो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मेरे हाथ में लास्ट ईयर का सेकेंडरी एग्जामिनेशन 2020, 2020 का बोर्ड का पेपर है। उसमें सेक्शन सी में जो क्वेश्चन आते हैं वो एट इंटू हाफ यानी फोर मार्क्स, आठ क्वेश्चन आते हैं, प्रत्येक क्वेश्चन आधे नंबर का होता है, चार नंबर का पेपर ये क्वेश्चन होता है। और जब मैंने टेंस पढ़ाए तब मैंने कहा था सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट को स्पेशली पढ़ना। अब जो 2020 का पेपर आया था उसमें आठ क्वेश्चन थे correct form of the verb के, उसमें से दो क्वेश्चन सिंपल प्रेजेंट के और दो क्वेश्चन सिंपल पास्ट के अभी आपके सामने आएंगे। चार क्वेश्चन तो यही हो गए, दो टेंस हो गई। चार क्वेश्चन का मतलब क्या होता है, दो नंबर। चार में से दो नंबर तो दो टेंस दे रहे थे, आपने अच्छे से लर्न कर लिया था। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन फर्स्ट है, the earth blanks, the earth revolve revolve round the sun, round the sun. First देखो इसकी बात करते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहले सबसे पहले क्वेश्चन को समझो। जो correct form of the verb का क्वेश्चन आता है उसमें कोई ना कोई ऐसा क्लू दे रखा होता है, वो क्लू खुद ये कहता है कि इस सेंटेंस के खाली स्थान में ये टेंस फिलअप करना है। जैसे देखो, द अर्थ पृथ्वी, रिवॉल्व का अर्थ होता है घूमना, पृथ्वी घूमती है राउंड द सन, सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी घूमती है। दोस्तों ये शाश्वत सत्य है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, इसमें कोई चेंज नहीं हो सकता। पृथ्वी घूमती है मतलब सूर्य के चारों ओर घूमती है, उसको कोई रोक नहीं सकता। No one can't stop it. It means ऐसी कोई भी चीज जिसमें सार्वभौमिक सत्यता होती है वहां सिंपल प्रेजेंट टेंस होता है। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस के सरल वाक्यों में डू और डज का यूज नहीं होता है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस आई एस लगता है यदि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो। तो द अर्थ सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इसमें एस आई एस लगेगा। तो revolves, L V E S, revolves. पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमती है, सिंपल प्रेजेंट टेंस इसमें भरा जाएगा। अब सिंपल प्रेजेंट का एक और सेंटेंस है, उसको देखते हैं, उसके बाद मैं इसका रूल एक्सप्लेन करूंगा। अगला क्वेश्चन है सेकंड, ही यूजुअली Khalistan get up early in the morning. ये सेंटेंस आपके सामने है, he usually get up early in the morning. अब देखो इसमें क्या है, यूजुअली जब मैंने टेंस बताया था, पढ़ाया था, उस समय अच्छे से बताया था, यदि किसी सेंटेंस में usually, regularly, often, always, daily ये शब्द आ रखे हैं तो फिर उस सेंटेंस में सिंपल प्रेजेंट टेंस भरा जाता है। अब देखो जैसे सिंपल प्रेजेंट टेंस भरना हो तो आपके सामने, आपके सामने तीन सिचुएशन आती है। या तो आप इसमें भरो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, या उसमें भरो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस, या उसमें भरो डू या डज प्लस वी वन। आपके सामने तीन कंडीशन होती है। ये दो कंडीशन कब होती है, जब सरल वाक्य होता है, सिंपल सेंटेंस है, एफर्मेटिव सेंटेंस है, तब आपके सामने ये दो कंडीशन रहती है कि वर्ब की या तो फर्स्ट फॉर्म भरो या फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस भरो। अब फर्स्ट फॉर्म कब, जब सब्जेक्ट प्लूरल हो और सरल वाक्य हो तो केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, और यदि सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो एस या ई एस लगता है। आप जिस स्पेलिंग के लास्ट में S double S C H O X Z आ रखा है तो ई एस, अन्यथा एस। और डू या डज किस में आता है, नेगेटिव, और यदि प्रश्नवाचक है तो उस सेंटेंस में डू या डज आएगा तो फिर साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। ये आपके सामने तीन कंडीशन क्रिएट होती है। तो इसमें सेंटेंस में क्या आ गया, यूजुअली आ गया। इसका मतलब ये सिंपल प्रेजेंट को इंडिकेट कर रहा है और ही सिंगुलर सब्जेक्ट है, ये सरल वाक्य है, यहाँ पे गेट था, गेट सरल वाक्य है और सिंगुलर सब्जेक्ट तो वर्ब में एस या ई एस लगेगा, तो गेट के साथ क्या लग जाएगा, S, gets. He usually gets up early in the morning, वह प्राय कर सुबह जल्दी उठता है। अब देखो इस पे रूल लागू कौन सा हुआ, वो मैं रूल आपको लिखवा रहा हूं।
यदि किसी वाक्य में usually, regularly, often, daily, always ये सारे वर्ड आ रखे हैं, या ऐसी कोई बात जो सार्वभौमिक सत्य होती है, यूनिवर्सल ट्रूथ होता है, साइंटिफिकल फैक्ट होता है, या कोई एक्चुअल फैक्ट होता है, उन सब में भी सिंपल प्रेजेंट टेंस होता है। और जब सिंपल प्रेजेंट टेंस भरना होता है तो अपने सामने तीन कंडीशन होती है, जिसकी मैंने थोड़ी देर पहले भी जिक्र किया था। या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भरना, या फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाना, या डू या डज प्लस वी वन करना। ये तो आपका सरल वाक्य की स्थिति होती है दोनों। सिंगुलर शब्द होने पर एस या ई एस, प्लूरल शब्द है तो एस या ई एस नहीं लगता है, और इंटरोगेटिव और नेगेटिव सेंटेंस है तो डू या डज प्लस वी वन का प्रयोग होता है। तो ये था रूल फर्स्ट। इस रूल को अच्छे से सारे लिख लेना और समझने का प्रयास करना। डेफिनेटली बोर्ड एग्जाम में आपको दो क्वेश्चन इस रूल से रिलेटेड मिलेंगे हंड्रेड परसेंट। तो आप ये दो लाइन का रूल है, अच्छे से याद कर लो। दो क्वेश्चन आएंगे, दो क्वेश्चन का मतलब एक नंबर होता है, और बोर्ड एग्जाम के इंग्लिश के पेपर में एक एक नंबर का इंपॉर्टेंस क्या होता है वो आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है। अब अगला थर्ड क्वेश्चन देखते हैं जो 2020 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। देखो क्या है question. Third question is that Ram Khalistan, third है Ram blanks arrive from Chennai yesterday, from Chennai yesterday. एक क्वेश्चन ये सिंपल पास्ट का, और आपके सामने एक और है सिंपल पास्ट का। हम्म, चौथा है I Khalistan meet a strange fellow yesterday, a strange fellow yesterday. ये दो क्वेश्चन आपके सामने, दोनों सिंपल पास्ट रिलेटेड है। देखो क्या है, पहला क्वेश्चन, राम अराइव यानी पहुंचता है या पहुंचना, फ्रॉम चेन्नई यस्टरडे। अब देखो ध्यान से इस सेंटेंस को देखो, इसमें क्या आ गया, यस्टरडे। यदि आपको प्रत्येक टेंस के एडवर्बियल्स याद है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब यस्टरडे किस टेंस को इंडिकेट करता है, सिंपल पास्ट को इंडिकेट करता है। और सेकंड वन में क्या है, यस्टरडे सिंपल पास्ट को इंडिकेट करता है। अब जैसे ही किसी सेंटेंस में सिंपल पास्ट टेंस भरना हो तो आपके सामने दो कंडीशन होता है, एक तो वर्ब की सेकंड फॉर्म भरना और एक did plus verb की फर्स्ट फॉर्म भरना। यदि सरल वाक्य है तब तो क्या आएगा, वर्ब की सेकंड फॉर्म। और यदि वाक्य नकारात्मक या पर वाक्य प्रश्नवाचक है तो इसमें क्या आएगा, did plus verb की फर्स्ट फॉर्म। अब ये दोनों वाक्य सिंपल पास्ट से बिलोंग करते हैं और एफर्मेटिव सेंटेंस है, इसका मतलब वर्ब की क्या आएगी, सेकंड फॉर्म आएगी। तो अराइव की सेकंड फॉर्म क्या होता है, अराइव्ड। वह कल चेन्नई से, वो कल चेन्नई से पहुंचा, यानी वापस आया है, चेन्नई से पहुंचा है कल। I met strange fellow yesterday, कल मैं एक अजनबी व्यक्ति से मिला। अब मीट का होता है मिलना, यस्टरडे आ रखा है, सेकंड फॉर्म भरना है क्योंकि सरल वाक्य है तो इसकी सेकंड फॉर्म होती है मेट। मीट की सेकंड फॉर्म क्या होती है, मेट। कल मैं एक अजनबी व्यक्ति से मिला या अनजान व्यक्ति से मिला। अब देखो इस पर रूल कौन सा लागू हुआ, रूल इस पर लागू होता है कि यदि किसी सेंटेंस में yesterday, last, plus, month, year, day, night, previous day, previous day आदि वर्ड आ रखे है तो उस खाली स्थान में सिंपल पास्ट टेंस भरा जाता है, सिंपल पास्ट टेंस। और सिंपल पास्ट टेंस में आपके सामने दो कंडीशन होती है, या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भरो या वर्ब की सेकंड फॉर्म भरो, और फर्स्ट फॉर्म के साथ क्या आ जाएगा, डिड आ जाएगा। ये सेकंड फॉर्म कब भरना है, जब सरल वाक्य हो, और ये नेगेटिव और इंटरोगेटिव में did plus verb की फर्स्ट फॉर्म भरी जाती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट रूल की कि अगला क्वेश्चन क्या है, उस पर रूल कौन सा लागू होता है। आज की क्लास में आपके चार में से मतलब टोटल आठ दस रूल है। वैसे correct form of the verb के बहुत सारे रूल्स होते हैं, लेकिन आप टेंथ के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड, इलेवंथ के स्टैंडर्ड और नाइन्थ के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग बात करें तो उनमें से आठ या दस रूल निकल के आते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इनको याद करना, इससे बाहर नहीं जाता है, थोड़ा सा विश्वास आपको रखना पड़ेगा। पेपर होने के बाद आप बिल्कुल श्योर हो जाओगे कि हाँ मैं सही था। तो आप थोड़ा सा कोऑपरेट बना के रखें, थोड़ा ट्रस्ट रखना होगा किसी भी टीचर पर जब आप पढ़ते हो तो। देखो अगला क्वेश्चन क्या है, बहुत ईजी है और वही क्वेश्चन है जो मैं पहले चर्चा कर चुका हूं जब टेंस पढ़ा रहा था। सी पांचवा है she Khalistan finish her work, finish her work before Ali came, before Ali came. ये आपके सामने क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, बता रखा है, अच्छे से इस टेंस को समझाया था। सी खालिस्तान फिनिश यानी खत्म करना, पूरा करना, हर वर्क अपने काम को, बिफोर पहले, अली केम, अली के आने से पहले उसने, उसने अपना काम खत्म कर लिया था। अब जब आपको कुछ याद आ रखा होगा इस सेंटेंस में बिफोर या आफ्टर आ रखा है, और जब किसी सेंटेंस में बिफोर या आफ्टर आ रखा है इसका मतलब वो पास्ट परफेक्ट टेंस का वाक्य है। और पास्ट परफेक्ट टेंस में दो कंडीशन होती थी, एक तरफ सिंपल पास्ट, दूसरी तरफ पास्ट परफेक्ट। यदि वाक्य बिफोर से जुड़ा हुआ है, बिफोर का मतलब पहले, तो पहले क्या आएगा, पास्ट परफेक्ट। ये याद नहीं रखो तो बिफोर के एक तरफ सिंपल पास्ट, एक तरफ पास्ट परफेक्ट। अब अली कैम, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म आ रखी है, सरल वाक्य है, यानी पास्ट सिंपल का सेंटेंस है। इधर पास्ट सिंपल आ गया तो इधर क्या आएगा, पास्ट परफेक्ट, यानी हैड प्लस थर्ड फॉर्म आएगा। तो हैड फिनिश का क्या हो जाएगा, finished, had plus third form दूसरी तरफ। अब मैंने समझाया कैसा था ये रूल, देखो रूल नंबर फोर्थ नहीं, रूल थर्ड, करेक्ट फॉर्म आपका, साथ साथ रूल लिखते रहना कि बिफोर और आफ्टर, इधर भी खालिस्तान आएगा, इधर भी खालिस्तान, इधर भी खालिस्तान और इधर भी खालिस्तान। यदि पेपर एग्जामिनर पेपर टफ बनाने का लक्ष्य हुआ तो वो बिफोर या आफ्टर के दोनों तरफ खालिस्तान देगा और उसमें बच्चे कंफ्यूज होंगे। यदि पेपर का लेवल इजी रखना होगा तो वो एक तरफ टेंस भर के ही देगा, जैसे यहाँ भर के दिया है वर्ब की सेकेंड फॉर्म, कम फर्स्ट फॉर्म होता है, ये कैम सेकेंड फॉर्म है, तो इजी लेवल रखना होगा तो एक तरफ डेफिनेटली भरा हुआ आएगा। लेकिन अपन तो ये मान चलते हैं कि दोनों तरफ खाली आ गया, तो बिफोर का मतलब क्या होता है, पहले, और बिफोर आफ्टर किस टेंस में आते हैं, पास्ट परफेक्ट में, तो पहले भरा जाएगा पास्ट परफेक्ट यानी हैड प्लस वी थर्ड। और आफ्टर का मतलब क्या होता है, बाद में। आफ्टर किस टेंस में आता है, पास्ट परफेक्ट में, तो आफ्टर का मतलब बाद में, तो बाद में भरा जाएगा पास्ट परफेक्ट यानी हैड प्लस वी थर्ड। तो यहाँ क्या आ जाएगा, we to, और यहाँ भी we to. ये इसका रूल है बिफोर या आफ्टर के सिचुएशन में। अब बात करते हैं नेक्स्ट की, रूल राइट डाउन कर लेना। जिसने टेंस अच्छे से पढ़ लिए थे उनके लिए कोई ज़्यादा इश्यू नहीं है करेक्ट फॉर्म ऑफ the verb पढ़ने का। Question six, बहुत ईजी है। We blanks live here since 2014, here since 2014। ये क्वेश्चन आपके सामने आ गया। सिंस या फॉर को देखते ही आपके दिमाग में कुछ आया होगा कि सिंस या फॉर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में आता है। अब वो प्रेजेंट का हो सकता है, पास्ट का भी हो सकता है। अब इसमें पास्ट का कोई वर्ड नहीं दे रखा है, इसका मतलब ये प्रेजेंट का है। और जब किसी सेंटेंस में सिंस या फॉर आ रखा है, आप प्रेजेंट का सेंटेंस है, तो आपके सामने दो कंडीशन बनती है, या तो आएगा has plus V one plus I N G और या फिर have plus V one plus I N G. जब सिंस या फॉर आ रखा है और वाक्य खत्म हो गया है तो सिंपल ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस पढ़ना है। सिंस या फॉर और टाइमिंग वर्ड के बाद वाक्य खत्म हो गया तो वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का होगा। अब करता कौन है? वी। वी कौन होता है? प्लूरल, तो क्या आएगा? Have been, तो ये हो जाएगा have been, और लिव का क्या हो जाएगा? लिविंग, हैव बीन लिविंग। तो इसका रूल कौन सा हुआ? यही रूल हुआ कि यदि किसी सेंटेंस में सिंस या फॉर प्लस टाइमिंग वर्ड आ रखा है और वाक्य खत्म हो गया है तो उसमें प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस भरा जाएगा। सिंस या फॉर टाइमिंग वर्ड के बाद वाक्य आगे चल रहा है, इसका मतलब वो पास्ट को इंडिकेट करेगा। वैसे देखना पड़ेगा, लेकिन ये मोटे तौर पे यही है कि वाक्य खत्म हो गया तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, और सिंस या फॉर टाइमिंग वर्ड के बाद वाक्य आगे बढ़ रहा है तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, यानी had plus V one plus I N G भर देना। कब? जब सिंस या फॉर के बाद वाक्य आगे और चल रहा है। अब अगले सेंटेंस की बात करते हैं, सात number sentence, seven, we blanks go to picnic tomorrow, we go to picnic tomorrow. अगले दिन हम पिकनिक पे जाएँगे या कल हम पिकनिक पे जाएँगे। बहुत इजी है, पिकनिक वर्ड आ रखा है, सॉरी पिकनिक टुमारो, टुमारो यानी आने वाला कल, इसका मतलब ये फ्यूचर इंडेफिनिट को कन-, अ, क्या कर रहा है, काउंट आउट कर रहा है। तो फ्यूचर सिंपल, टुमारो, नेक्स्ट, ऐसे वर्ड आ जाते हैं तो सिंपल फ्यूचर को इंडिकेट करते हैं। और जब सिंपल फ्यूचर किसी टेंस में भरना हो तो आपके सामने दो कंडीशन होता है, शैल या will plus V one. ये कौन सा रूल है? पांचवा रूल है, नोट आउट कर लेना। यदि किसी टेंस, यदि किसी सेंटेंस में tomorrow, next, the following plus day, night, month, year ऐसा कुछ आ रखा है, इसका मतलब उसमें सिंपल फ्यूचर भरा जाएगा और सिंपल फ्यूचर का मतलब है सेल या will plus we one का यूज होता है। अब सेल का यूज होता है आई और वी के साथ, बाकी सबके साथ विल. अब वी शब्द है, इसका मतलब क्या आएगा? शेल और वर्ब की first form go. We shall go to picnic tomorrow, हम कल पिकनिक पे जाएँगे। अब एक और लास्ट क्वेश्चन जो आया था बोर्ड के पेपर में, उसकी बात करते हैं और रूल नंबर सिक्स की बात करेंगे। पाँच नियम लिखवा चुका हूँ, इन सारे रूल्स को अच्छे से लर्न कर लेना। बोर्ड एग्जाम में डेफिनेटली आज के रूल्स में से आपको चार से पाँच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, सौ परसेंट। अगला देखो, Shankar was, sorry, Shankar Khalistan play when we went to his house, we went to his house. Shankar was playing, Shankar blanks when, uh, we went to his house. अब देखो क्या होता है इसमें, बहुत इजी है, ज़रा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। शंकर प्ले खेलना, when and जब, we went हम गए, टू हिज हाउस हम जब उसके घर गए तो वो खेल रहा था। अब मैंने जब टेंस पढ़ा था उसमें बताया था व्हेन या वाइल किसी सेंटेंस में आ जाता है, व्हेन या वाइल किस सेंटेंस में आता है? नहीं, किस टेंस में आता है? पास्ट कॉन्टिन्यूअस। पास्ट कंटिन्यूअस और पास्ट कंटिन्यूअस का मतलब क्या होता है? वॉज या were plus V one I N G और वी वन के साथ I N G. अब वॉज कब आएगा और वर कब आएगा उसकी बात कर लेते हैं। ये वॉज है, वॉज के साथ प्लस। वॉज का प्रयोग कहाँ होगा? आई और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वॉज और बाकी सबके साथ वर। बाकी कौन बच गया? यू, वी, दे और टू और मोर देन टू पर्सन है तो वर आएगा। तो यहाँ पर करता कौन है? शंकर। शंकर सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसका मतलब क्या आएगा? वॉज।
और प्ले के साथ क्या लग जाएगा? प्लेइंग, वॉज प्लेइंग इसमें हो जाएगा। तो आज टोटल मैंने पाँच रूल लिखवा दिए हैं। पाँचों रूलों को आप अच्छे से लर्न करना, इनको याद करने का प्रयास करना, समझना और कॉपी में राइट डाउन करना ताकि बार बार आपको वीडियोस नहीं देखना पड़े। अब पाँच रूल और हैं जिसका अपन अगली क्लास में बात करने वाले हैं। Thank you very much. यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब करें, पास में बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you very much, keep watching.